नमस्कार मैं हूँ अर्चना आप देख रहें नियूस टाइमनेशन अब वक्तों चला है अपराग जगत से जुड़ी कुछ बड़ी खबरों का सुल्तामपुर की लंभवा तैसील के पास घर में आग लगने से पूरा घर जलकर राख हो गया जिससे पूरे गाउं में हड़कम बच गया अमेठी में जामो थाने के उमडियेहा में सड़क किनारे नाले में वक्तिका शोव मिला फिलहाल पुलिस ने शोव को कपचे में लेकर पोस्ट मार्टम के लिए भेज दिया है अमेठी में धाना जगदीशपू पुलिस ने एक शक्स को गिरफतार किया है पुलिस ने आरोपी के पास से पिस्टल और चाह कार्थूस भी बरामत किये हैं अमेठी में धाना गोरिगंज पुलिस ने फॉक्सो एक्ट में वांचित आउन प्रकार सोनी कोगिरफतार कर जेल पहिज दिया है पुलिस को काफी अर्षे से आरोपी की तलाश थी अमेटी में थाना पीपर पुलिस ने एक आरोपी को गिरिफता कर लिया है आरोपी के पास से पुलिस ने एक किलो दो सो ग्राम गांजा भी बरामत किया है अयोध्या में थाना पूरा कलंदर, पुलिस और साइवलान सेल ने टकैती की योजना बनाने वाले चार औरोपियों के गिरफता कर लिया है, औरोपियों के पास से पुलिस ने हतियार भी बरामत किये हैं गोंडा की थाना तरब गंज पुलिस ने एटियम में जाल साजी करके पैसा निकालने वाले दो आरोपियों को गिरफता कर लिया है, आरोपियों के पास से पुलिस ने पांच हजार रुपे भी बरामत किये हैं लखिमपुर खिरी में थाना ईशा नगर पुलिस ने दो आरोपियों को गिरफतार किया है, आपको बता दे कि आरोपियों पर कई संगीन धाराओं में मुकदमा दर्च है लखिमपुर में थाना शार्दा नगर पुलिस ने विक्रम को गिरफ्ता कर लिया है आपको बता दे कि विक्रम के पास से अवैत तमंचा और कार्थूस भी बरामत किया है लखिमपुर में थाना शार्दा नगर पुलिस ने S.C.S.T. Act में वांचित मोहित अवस्थी को गिरफ्ता कर लिया है पुलिस ने मोहित के पास से तमंचा और कार्थूस भी बरामत किया है जौनपुर में मचली शहर तहसील की लेकपाल मुकेश यादो को एंटी करफ्शन टीम ने गिरफ्ता कर जेल भेज दिया है आपको बता दे कि लेकपाल को 7000 रिश्वत लेते हुए पकड़ा गया है जौनपुर में ठाना गौरा बादशापुर पुलिस ने बलातकार के मुकदमे में वांचित शेरान को ग्रफता कर जेल भेज दिया है जौनपुर में ठाना चंदवक के तराओ गाओं में आपसी विवाद को लेकर दिन दहाड़े गोली चलाए गई जिसमें मौके पर पच्ची पुलिस मामले की छांबीन में जुट गई है आपको हमारी खबरे कैसी लगे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं अगर आप इन खबरों को फेस्बुक पे देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक करके पेज को फॉलो करें इसके लावा अगर आप इन खबरों से यूटूब के जरीए जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्र ना जाएं तो लाइक और शेयर करना ना भूलें